Vyutpatti की ई पाठशाला में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो हम अपने स्ट्रक्चर ऑफ एटम परमाणु की संरचना अध्याय को अध्ययन कर रहे हैं और आज हम इसमें सीखेंगे कि कैसे हम परमाणु संख्या, द्रव्यमान संख्या से प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन निकालते हैं। तो बच्चों यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि परमाणु संख्या को हम Z से दर्शाते हैं और परमाणु की संख्या उसके नाभिक में स्थित प्रोटॉन की संख्या है, मतलब Z is equal to P हमेशा होता है। तो नाभिक में होता है अपना प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो बच्चों अब होता है कि द्रव्यमान संख्या की बात भी समझ ला, समझ ली जाए कि द्रव्यमान संख्या को हम A से प्रदर्शित करते हैं, जिसे हम मास नंबर भी बोलते हैं, और उसमें प्रोटॉन की संख्या और न्यूट्रॉन की संख्या होती है। तो अगर हम किसी तत्व को, तत्व के परमाणु संख्या और द्रव्यमान संख्या को प्रदर्शित करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे कि हमने यहाँ ऊपर की ओर A और नीचे की ओर Z लिखेंगे। तो यहाँ पर यह Z आपका परमाणु की संख्या को प्रदर्शित करता है और आपका A यहाँ पे द्रव्यमान की संख्या को प्रदर्शित करता है। तो अगर इस प्रश्न को हम देखें तो यहाँ पर आपसे परमाणु का द्रव्यमान और संख्या दी गई है, परमाणुओं के प्रतीक को लिखने बोला गया है। तो यहाँ पे हमें पता है कि 17 जो परमाणु संख्या है वह क्लोरीन का है, तो हम इसे इस प्रकार 17 और यहाँ 35 लिख लेंगे। 92 यूरेनियम का होता है और यह 235, और यह हम जानते हैं कि यह हमारा बेरिलियम है 9 और 4। बच्चों बेरिलियम हाइड्रोजन का 1, फिर हीलियम, फिर लिथियम और फिर आता है हमारा बेरिलियम। तो इस प्रकार हमने समझा कि कैसे हम इसका प्रतीक लिख सकते हैं उसके द्रव्यमान और परमाणु संख्या से। फिर आता है समस्थानिक और समभारिक का बात, जिसे हम आइसोटोप्स और आइसोबार्स भी कहते हैं। तो समभारिक वो होते हैं जिसकी द्रव्यमान संख्या तो समान होती है पर परमाणु संख्या अलग होती है। आप देख सकते हो कि कार्बन और नाइट्रोजन के परमाणु संख्या 6 और 7 है, लेकिन इनका द्रव्यमान संख्या सेम है, तो यह कहलाते हैं समभारिक। और उसके साथ ही समस्थानिक की बात करते हैं तो समस्थानिक वो होते हैं जिनका परमाणु संख्या तो समान है लेकिन उनका द्रव्यमान संख्या अलग-अलग होता है। तो यह जैसे हम देख सकते हैं कार्बन हमारा उदाहरण में है, जहां पर इन सभी तीनों कार्बन के परमाणु संख्या 6 है लेकिन इनका द्रव्यमान 12, 13 और 14 है।
अब इस प्रश्न को देखते हैं, यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन की बातें बताइए। तो यहाँ पर हम सबसे पहले देख लेते हैं, Z हमारा 35 है जो प्रोटॉन की संख्या के बराबर होता है, और यहाँ पर अगर हम A की बात करें तो वह 80 है। और बच्चों यह भी आपको पता है कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के योग से हमें द्रव्यमान संख्या प्राप्त होती है। तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को अगर जोड़ दिया जाए तो A is equal to P plus N, और यहाँ पे A हमारा 80 है, प्रोटॉन की वैल्यू यहाँ पर 35 हो जाएगी और न्यूट्-, यहाँ पे न्यूट्रॉन हमारा, आप इसे कैलकुलेट करेंगे तो यह आपका 25 आ जाएगा। तो बच्चों इस तरह हमने समझा कि कैसे यहाँ पर हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप इसको कैलकुलेट करके देख लीजिए, 10 में से 5 जाएगा 5 और 7 में से 3 जाएगा तो 4, सॉरी बच्चों यहाँ पे 45 होगा। तो इस तरह हमने समझा कि कैसे हम यहाँ पर न्यूट्रॉन, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन निकाल लेंगे। यह एक उदासीन परमाणु है तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन भी आपका 35 ही होगा बच्चों। अब हम नेक्स्ट प्रॉब्लम को देखते हैं। यहाँ पर हमें हाइड्रोजन, ड्यूटेरियम और ट्रिटियम दिया हुआ है, तो हमें पता है यह हमें सब प्रोटॉन के बारे में बताता है, तो इन सभी का प्रोटॉन एक है। इलेक्ट्रॉन यहाँ पर न्यूट्रॉन की बात करें तो यहाँ पे one minus one zero, two minus one one, three minus one is equal to two. परमाणु संख्या यहाँ पर एक एक एक, यहाँ पे द्रव्यमान संख्या एक दो तीन और इलेक्ट्रॉन यहाँ सभी में एक एक है। तो इस तरह हमने इस प्रश्न को भी सॉल्व किया। अब हम देखते हैं यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि कोई ऐसा तत्व है जिसका प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन की वैल्यू 18 दी गई है, प्रोटॉन की वैल्यू 16 दी गई है और न्यूट्रॉन की वैल्यू 16 दी गई है। तो बच्चों हमें प्रोटॉन से यह तो पता चल जाएगा कि यह जब Z मतलब आपका परमाणु संख्या प्रोटॉन की संख्या का इक्वल हो तो वह तत्व आपका सल्फर है। अब यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है कि हमें समझना है कि यहाँ इलेक्ट्रॉन आपका 18 है, मतलब यहाँ पर आपका नेगेटिव चार्ज ज्यादा है आपके पॉजिटिव चार्ज से। तो आइए पहले एक उदाहरण देखते हैं फिर समझते हैं कि मान लीजिए क्लोरीन क्लोरीन माइनस हो जाता है, तो क्लोरीन जब क्लोरीन माइनस होता है तो यहाँ प्रोटॉन 17, यहाँ भी प्रोटॉन की संख्या 17 होती है, यहाँ इलेक्ट्रॉन 17 लेकिन इलेक्ट्रॉन की संख्या यहाँ पर 18 होती है। तो इससे यह समझ में आता है कि प्रोटॉन की संख्या फिक्स होती है लेकिन इलेक्ट्रॉन की संख्या कम या ज़्यादा हो सकती है। जैसे सोडियम के केस में दोनों जगह प्रोटॉन की संख्या 11 होगी और यहाँ इलेक्ट्रॉन की संख्या 11 और यहाँ इलेक्ट्रॉन की संख्या 10 होगी। तो हमें पता है कि प्रोटॉन का पॉजिटिव चार्ज होता है और इलेक्ट्रॉन का नेगेटिव, तो यहाँ पर इसका चार्ज 0 है जबकि यहाँ पर इसका चार्ज माइनस वन, यहाँ इसका चार्ज 0 और यहाँ पर इसका चार्ज प्लस वन है। तो यहाँ पे हमें समझ में आता है कि यहाँ इलेक्ट्रॉन ज्यादा है मतलब, और वह भी प्रोटॉन से उसकी संख्या दो है, ज्यादा है। तो अगर हम सल्फर और एस टू माइनस को देख लेते हैं तो यहाँ पे प्रोटॉन दोनों के लिए 16, यहाँ इलेक्ट्रॉन इसके लिए 16, इसके लिए 18, तो यह एस टू माइनस हमारा तत्व है। तो अब इस क्वेश्चन को देखते हैं, यहाँ पे सम आयनी स्पीसीज के बारे में पूछा गया है, मतलब जिसे हम आइसो इलेक्ट्रॉनिक बोलते हैं, आइसो इलेक्ट्रॉनिक जिसमें इलेक्ट्रॉन सेम है। तो आइए हम देखते हैं वन बाय वन कि कैसे हम इस प्रॉब्लम को करेंगे। तो बच्चों सबसे पहले तत्वों को लिख लीजिए, उसके पश्चात हम देखेंगे कि कहाँ पर क्या ज्यादा और कम है। प्रोटॉन की बात करें तो यहाँ 11 या 19, 12, 20, सल्फर का आपको पता है कि 16 होता है और आर्गन का हम जानते हैं 18 होता है। अगर हम sodium plus, potassium plus, M G two plus, calcium two plus, S two minus और आर्गन की बात करते हैं तो यहाँ इलेक्ट्रॉन 10, यहाँ पे पोटेशियम आपका 18 हो जाएगा, मैग्नीशियम आपका 10, कैल्शियम 18, सल्फर यहाँ पे 18 हो जाएगा, अभी हमने लास्ट प्रश्न में देखा है, और उसके पश्चात यहाँ पे आर्गन का 18 हो जाएगा। तो हम देखते हैं कि सोडियम और मैग्नीशियम टू प्लस दोनों आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज है। अब हम देखेंगे कि रदरफोर्ड को हम थोड़ा फिर से समझने की कोशिश करते हैं कि रदरफोर्ड के में क्या बोला गया था। तो हम यहाँ पे रदरफोर्ड के उदाहरण को, रदरफोर्ड एक्सपेरिमेंट को देख रहे हैं बच्चों। तो रदरफोर्ड एक्सपेरिमेंट में आपसे बोला गया था कि जब अल्फा के रे, अल्फा के कण परमाणु से पार होते हैं तो उसमें से कुछ कण या कुछ रेज, कुछ रेज सीधी निकल जाती है, कुछ एक छोटे से कोण पर विक्षेपित हो जाती है और कुछ रेज 180 डिग्री पर मुड़ जाती है। तो जैसे हम देख सकते हैं, यहाँ पे समझ लेते हैं एक बार कि अगर आपका अल्फा का रे जा रहा है तो वह ज्यादातर केसेस में वह क्रॉस हो जाएगा और बहुत ही आसानी से सीधी रेखा में निकल जाएगा। लेकिन अगर ऐसी भी कंडीशन आई कि जब अल्फा की रे गई तो वह एक छोटे से एंगल पर विक्षेपित हो गई। यह भी देखा गया कि जब अल्फा की रे गई तो वह 180 डिग्री पर वापस आ गई। तो इसके पीछे क्या रीजन था ये उसे समझते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि रदरफोर्ड एक्सपेरिमेंट के लिए या एपरेटस यूज किया गया था। तो अधिकांश अल्फा के कण सोने की पत्ती से विक्षेपित हुए बिना निकल गए। इसका मतलब यह था बच्चों की यहाँ पर बहुत खाली जगह थी, बहुत खाली जगह, तो यह बहुत ही आसानी से अल्फा के रेज पार हो गए। दूसरे प्रश्न में देखते हैं कि बहुत कम अल्फा के कण बहुत ही छोटे एंगल से विक्षेपित हुए। तो अगर आपका अल्फा का कण यहाँ से पार हो तो वह एक बहुत ही छोटे एंगल से विक्षेपित होगा, क्योंकि यहाँ पर है आपका नाभिक, यहाँ पर आपके प्रोटॉन और न्यूट्रॉन संख्या में है।
तीसरे प्रश्न को देखते हैं कि बहुत ही थोड़े से कण बीस हजार में से एक कण पीछे की ओर लौटे। इसका रीजन यह है कि जब वह नाभिक से सीधा टकराएगा तो वह वापस आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर एक भारी द्रव्यमान है जिसका घनत्व ज्यादा है। तो अगर हम ओवरऑल बात करें तो हमें पता है कि नाभिक का घनत्व ज्यादा होता है, वहां आयतन ज्यादा होता है, नाभिक का आयतन बहुत ज्यादा होता है परमाणु के कुल आयतन की तुलना में। रदरफोर्ड मॉडल के दोष को भी पढ़ना है, यहाँ पे इसके ड्रॉबैक्स को हम जानेंगे कि इनके ड्रॉबैक्स क्या थे। तो आइए समझते हैं। रदरफोर्ड सर ने बोला कि जो हमारा परमाणु है उस, उस परमाणु में जो इलेक्ट्रॉन घूमता है वह इस प्रकार घूमता है जैसे कि सौर मंडल में सूर्य के चारों तरफ ग्रह घूमते हैं। तो फिर लोगों ने बोला कि अगर ऐसी बात है तो जरूर यहाँ पर गुरुत्वाकर्षण बल लग रहा है। तो गुरुत्वाकर्षण बल में m1 अगर यहाँ पर सूर्य की स्थिति लेता है तो m2 आपके ग्रहों की स्थिति को लेगा। तो ठीक इसी प्रकार वहां के गुरुत्वाकर्षण बल को इस परमाणु पर लगाया गया। तो बोला गया कि नाभिक में स्थित जो द्रव्यमान है उसे हम m1 कंसिडर करते हैं और जो इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान है हम उसे m2 कंसिडर करते हैं। फिर उसके पश्चात बोला गया सूर्य और ग्रह में कोई आवेश नहीं है, सूर्य और ग्रह में कोई भी आवेश नहीं है, यहाँ पर आवेश जीरो है, जबकि परमाणु में, परमाणु में आवेश है इलेक्ट्रॉन के पास माइनस वन और उसके नाभिक के पास भी चार्ज है पॉजिटिव। तो बोला कि इलेक्ट्रॉन में नेगेटिव चार्ज है और नाभिक में पॉजिटिव चार्ज है, मतलब यहां पर ओवरऑल चार्ज तो जीरो है, लेकिन फिर भी यहां पर इलेक्ट्रॉन आवेशित है। इसका मतलब कि यहां पर कूलाम बल भी लगेगा जिसका फॉर्मूला होता है K Q one Q two divided by R square. तो बच्चों यहां पर हमें क्या समझ में आता है कि हमने कंसिडर किया कि जो हमारा परमाणु होता है वहां पर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगता है, वहां पे कूलाम बल लगता है जिसका वैल्यू ये होता है। तो इस तरह उन्होंने यह सिद्ध करने की कोशिश की। लेकिन अगर किसी, लेकिन अगर किसी इलेक्ट्रॉन में आवेश है, गति है, तो यह पॉसिबल है कि वह घूमते घूमते नाभिक से आकर टकरा जाएगा, क्योंकि इस इलेक्ट्रॉन में आवेश है जिसके कारण वह स्थिर वेग, यहाँ पे बच्चों देख सकते हैं कि इसमें त्वरण होगा, एक्सेलरेशन होगा उस आवेश के कारण।
और यहाँ पे दिशा परिवर्तन के भी चांसेस है। तो दिशा परिवर्तन के कारण क्या होगा कि वह इलेक्ट्रॉन घूमते घूमते नाभिक के में आकर टकरा जाएगा या गिर जाएगा। तो इस तरह बोला गया कि आवेशित कणों, अगर कोई कण आवेशित है तो उसमें विद्युत चुंबकीय विकिरण होता है, जिसे हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन बोलते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन बोलते हैं। तो बोला गया कि वहां पर जरूर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन होगा, तभी वहां पर इलेक्ट्रॉन आवेशित है। हम जानते हैं कि ग्रह और सूर्य में आवेश नहीं होता, वहां पर कोई चार्ज नहीं होता है, और इलेक्ट्रॉन जरूर वहां पर आवेशित होने के कारण विकिरण या लाइट उत्सर्जित करेगा। तो इससे यह समझ में आया कि अगर इलेक्ट्रॉन के पास आवेश है तो वह जरूर ही नाभिक से टकरा जाएगा अपने तेज गति और त्वरण के कारण। लेकिन बाद में यह पाया गया कि रदरफोर्ड का मॉडल में स्थायित्व की कमी थी, मतलब यहाँ पर स्टेबिलिटी ऑफ एटम के बारे में कुछ भी बताया नहीं गया था। तो इस प्रकार रदरफोर्ड के मॉडल फेल हो जाता है और यह इसका ड्रॉबैक है।